नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। आपका स्वागत करती हूं मैं आपकी अपनी होस्ट एंड दोस्त डॉक्टर वायरा की। कैसे हैं आप सब? आप लोगों को राम राम। राम मंदिर के बनने की हार्दिक शुभकामनाएं। हाँ जी, नींव तो पड़ी गई, मंदिर भी यूं ही बन जाएगा। हम हिंदुस्तानी जो सोचते हैं वो जरूर कर लेते हैं, लेकिन सबसे पहले बिलीव इन कर्मा। दुनिया के अंदर हर पुरुष तो गलत नहीं होता। 12 साल की बच्ची का बलात्कार दिल्ली के अंदर हुआ, पीरागढ़ी के अंदर, और इतने जानवर तरीके से हुआ कि आप सब जानते हैं, आप सब सबने सुना है। मैं आपसे बात भी कर रही हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं, मुझे गुस्सा आ रहा है। सरकार कुछ नहीं करेगी, लोग नहीं बदलेंगे, इस देश में बेटियां सुरक्षित नहीं रहेंगी, हमें बेटियों को घर से बाहर नहीं निकालना चाहिए, हमें उनके कपड़ों पर ध्यान देना चाहिए, हमें बेटी के साथ हर वक्त किसी को छोड़ना चाहिए। तो फिर बेटी का पेट कैसे पाले उसकी माँ, जो एक्चुअली उस टाइम उसे घर पर छोड़कर काम पर गई हुई थी। क्या हल है इसका? इसका हल पता है क्या है? बहुत दुख हो रहा है ये बात आपको बताते हुए, लेकिन इसके सिवा मुझे कोई हल नहीं दिख रहा। हमें ना बेटियां पैदा कर देनी छोड़ देनी चाहिए। शायद यही रीज़न था कुछ लोग जो पेट में बेटी को मार देते थे, शायद यही रीज़न था कि बेटी पैदा होने पर लोगों का मुंह बनता था, वो भी बेटी की सुरक्षा नहीं कर पा रहे थे, और आज भी हम बेटी की सुरक्षा नहीं कर पा रहे हैं। आज हम ऑनलाइन क्लास ले पा रहे हैं, लेकिन ऑनलाइन अपनी बेटी को बचा नहीं पा रहे हैं। आज बेटी घर में सुरक्षित नहीं है। ये बलात्कार उस बच्ची के घर में उसके साथ हुआ। कहाँ सेफ है बेटी? क्या करें? हर माँ जो प्रेग्नेंट हो वो डॉक्टर से पूछे मुझे बेटी है तो उसे पेट में ही मार दो, क्योंकि देश नहीं सुधर रहा, हर लोग नहीं सुधर रहे सुधर रहे, ऐसे दरिंदे सड़क पर घूम रहे हैं, और ऐसे महान नौजवान, ऐसे अच्छे पुरुष भी दुनिया के अंदर हैं जो औरत को एक माँ के रूप में देखते हैं, जो बेटी को एक कन्या के रूप में देखते हैं। आप ऐसे हजारों लोग हैं जिनको ये बात सुनकर एक्चुअली मैंने ऐसे पुरुषों को देखा जहां पर ना हम औरतों को तो सुनकर होता है हाँ सच ऐसे रेप हुआ, अच्छा ऐसे किया, अच्छा ऐसे किया, हमें तकलीफ होती है, हमारे रोंगटे खड़े होते हैं। पर मैंने ऐसे कई पुरुषों को देखा जो रोने लगे इस बात को सुनकर। They they actually are near and dear, उन्हें बड़ी तकलीफ हुई। उन्होंने कहा बस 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 राखी जी स्टॉप कर दो, इस इस विषय पर बात मत करो, बहुत दुख होता है। इन सालों को सड़क पर खड़े होकर गोली मार देनी चाहिए। वो भी तो पुरुष हैं, वो भी अच्छा सोचते हैं, उन्हें भी किसी महिला की वजह से तकलीफ होती है। इस 15 अगस्त पर प्लीज़ छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, अपने घर की बेटी को अपने पड़ोस में भी मत जाने दीजिए, बेटी को घर पर मत छोड़िए। जैसे ही आपके घर में बेटी पैदा होती है आपकी जिम्मेदारी वहीं से शुरू हो जाती है। यकीनन आप अपने घर में अगर कमाने जा रहे हैं तो अपनी बेटी को साथ ले जाइए। अगर स्कूल बंद है प्लीज़ बेटियों को बिल्कुल अकेले मत छोड़िए, किसी के भी भरोसे मत छोड़िए, बेटी को सिर्फ माँ के ही भरोसे छोड़िए, उसी के भरोसे छोड़िए, उसी के साथ रखिए।
मैं तो कहती हूँ अगर ऐसा काम होने लग जाए जहां बच्ची अगर स्कूल नहीं जा रही हो और माँ उसकी वर्किंग हो, तो ऑफिस में भी ऐसी परमिशंस हो जानी चाहिए जहां प्लीज़ अगर आपकी बेटी है और आपके पास आईडी है कि वो आपकी बेटी है और आप उसे ऑफिस लाइए, हम एक ऐसी जगह बनाएंगे जहां पर सिर्फ महिलाओं का प्रवेश होगा, जहां आपकी बेटी सुरक्षित रहेगी। वो बच्ची उस प्ले जो रूम है उसमें खेलती रहे, आप उसे थोड़ी थोड़ी देर बाद देखते रहिए, अपने कैमरे की स्क्रीन में देखते रहिए ताकि आपकी बेटी सुरक्षित रहे। अगर मजदूर की भी बेटी है तो मैं कहूंगी प्लीज़ आप उसे साथ लेकर जाओ, लेकिन बेटियों को कहीं पर भी अकेला मत छोड़ो, ना पड़ोसी के पास ना घर में, क्योंकि बेटी आज घर में भी सुरक्षित नहीं। जहाँ कोरोना से दुनिया मर रही है, उन दरिंदों को ये हवस, ये बात मतलब कैसे तो समझ में आती है, क्या ही उनका मेंटल लेवल होता होगा, क्या ही है वो। जानवर कहना उन्हें गलत है, क्योंकि जानवर को भी अगर चार दिन आप खाना दोगे ना तो वो आपको सूंघ कर, मैं कुत्ते की बात नहीं करूँ, किसी भी जानवर की बात कर रही हूँ, वो आपसे दोस्ती कर लेगा। जंगल में भी वो आपको पहचानने लगेगा, इवन हाथी भी आपके साथ दोस्ती करके खेलने लगेगा। ये कौन से मनुष्य रूप के इंसान है जो जानवरों से भी गए गुजरे हैं। बहुत दुख हुई ये घटना सुनकर, बहुत दुख हुआ। और एक सेकंड लगाकर, सिर्फ एक सेकंड लगाकर अपने दोनों हाथों को इस तरह से जोड़कर आसमान की तरफ देखकर उस बच्ची के लिए प्रार्थना जरूर कीजिएगा, जरूर कीजिएगा। मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आपको मेरी बात पर यकीन ना हो तो आजमा कर देख लेना। दुआओं में ना बहुत शक्ति है। जब हमारे लिए कोई कहीं दूर बैठ के दुआ कर रहा होता है ना, तो हम पहाड़ जैसी मुसीबत से बच जाते हैं। और जब कहीं दूर बैठकर कोई हमें बद्दुआ दे रहा होता है ना, लेकिन अगर रियली में हमने वो गलती की हो तो ठीक है। अब लोग, हजारों लोग बैठकर रोज मोदी जी के लिए गलत बोलते हैं, तो मोदी जी तो सूरज की तरह चमकते ही जा रहे हैं, लोग क्या ही बिगाड़ पा रहे हैं मोदी जी का। तो अगर आप गलत हो तो आपको बददुआएं ज़रूर लगेंगी। मतलब अभी तक देश सुशांत सिंह राजपूत के उस दौर से ही नहीं निकल पाया था, और इस बच्ची के साथ जो हुआ वो बड़ा ही खतरनाक था। मतलब छोड़िए, इस विषय पर बात करना भी बेकार है, लेकिन इस विषय पर बात करना ही पड़ेगा। अगर हम नहीं करेंगे ना तो हर वक्त हम ये नहीं कह सकते सरकार ये नहीं कर रही। हालांकि केजरीवाल जी ने बोला कि बढ़िया से बढ़िया वकील किए जाएंगे, उनका बयान आया और घर वालों को पूरा इंसाफ दिया जाएगा। आप कितना भी इंसाफ दे लीजिए सर, आप कितने भी बड़े वकील कर लीजिए, क्या उस बच्ची के मन से ये खौफ जिंदगी में कभी निकल पाएगा? क्या वो कभी भी शादी कर पाएगी? क्या वो कभी भी किसी पुरुष को, इवन अपने पिता को भी अपने पास आने देगी? तो जवाब है नहीं। प्लीज़ ऐसा मत करिए। कहते हैं जब हम देते हैं हमें वही मिलता है, तो दुआएं दीजिए, दुआएं मिलेंगी। मीठा दीजिए, मीठा मिलेगा। आशीर्वाद दीजिए, आशीर्वाद मिलेगा। प्यार दीजिए, प्यार मिलेगा। भक्ति दीजिए, भक्ति मिलेगी। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है दोस्तों, इसे अच्छी तरह से मुस्कुरा कर जिए आप। मैं सच बता रही हूँ, हर लम्हा हर पल, ना जाने कब ऊपर वाला डोर खींच ले, कब किसका नंबर आ जाए। दुआओं में रहो, दुआओं में। फिलहाल दीजिए इजाज़त। I love you all. मैं हमसे बहुत सारा प्यार करती हूँ और ईश्वर से हर वक्त ये कहती हूँ, ये जो व्यक्ति, ये जो शख्स इस वक्त मेरा कार्यक्रम देख रहा है, खूब फले फूले, स्वस्थ रहे, खुश रहे, मस्त रहे, बिंदास रहे और मुस्कुराता रहे। जय माता दी।